हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार सभी को। मैं शेफ अशोक स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel cooking with chef Ashok. तो
तो आज मैं आपको बताऊंगा होटल और रेस्टोरेंट में dahi bhindi कैसे बनाई जाती है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है और इसको आप 10 से 15 मिनट में ईजिली घर पर भी बना सकते हैं। बनाना बहुत ही आसान भी होती है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने 200 ग्राम भिंडी ली है। भिंडी को मैंने अच्छी तरह से पहले धो लिया है। धोने के बाद इसके बाहर से जो पानी लगा होता है ना, उसको आपने सूखने देना है। 10 से 15 मिनट में अच्छे से सूख जाता है। और इसके बाद इसकी कटिंग करेंगे तो ये देखिए आगे और पीछे से आपने भिंडी को काटना है। इसमें कट लगाइए। इस तरह से आप इसके कीड़े वगैरह भी चेक कर सकते हैं। केवल भिंडी के अंदर कीड़े वगैरह भी होते हैं। और एक तरीका है, ये देखिए आगे और पीछे से आपने भिंडी को काटना है। इसको आप वन बाई टू भी कर सकते हैं। और जो dahi bhindi होती है ना, इसकी कटिंग थोड़ी सी बड़ी रखनी पड़ती है। तो ये कटिंग हो गई। देखिए सारी भिंडी मैंने काट ली है। और इसके बाद हम भिंडी को शैलो फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई ली है और उसमें लगभग एक से डेढ़ बड़ा चम्मच oil ऐड करेंगे। oil जैसे आपका गर्म हो जाए, आपने इसमें भिंडी डाल देनी है। और आप भिंडी को डीप फ्राई भी कर सकते हैं, ज़्यादा oil डाल के उसमें फ्राई भी कर सकते हैं। और इसके साथ में आप देखिए नमक ऐड कर दीजिए। तो आधा छोटा चम्मच मैंने इसमें नमक भी डाल दिया है। नमक यहाँ पे मैंने तो डाला है ताकि जब तक हमारी भिंडी पकेगी शैलो फ्राई होते हुए उसके अंदर तक नमक का टेस्ट आ जाए। गैस की फ्लेम आपने एकदम हाई रखनी है। एकदम हाई फ्लेम में तीन से चार मिनट तक आपने भिंडी को पका लेना है। यहाँ पे तीन से चार मिनट में भिंडी अच्छे से पक जाती है, सॉफ्ट हो जाती है। तो ये देखिए भिंडी का जो यहाँ पे कलर है वो चेंज हो चुका है और अच्छे से हमारी भिंडी सॉफ्ट हो चुकी है। इसके बाद इसको किसी स्पाइडर की सहायता से आपने निकाल लेना है और इसके अंदर जो एक्स्ट्रा oil है ना, उसको आपने देखिए इस तरह से निकलने देना है। अब हम इसका मसाला बना के तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो प्याज लिए हैं और दो टमाटर। प्याज और टमाटर को आपने बारीक काट लेना है देखिए इस तरह से। और इसके साथ में हमें दही चाहिए होगा। तो यहाँ पे मैंने एक कप दही ली है। दही आपकी ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए, नहीं तो आपकी dahi bhindi खाने में खट्टी बनेगी। आधा छोटा चम्मच आपने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालना है। एक छोटा चम्मच आप इसमें धनिया पाउडर ऐड कर दीजिए और आधा छोटा चम्मच आपने इसमें जीरा पाउडर डालना है। कच्चा जीरा पाउडर का यूज़ किया यहाँ पे मैंने। और थोड़ी सी हम इसमें रोस्ट की कसूरी मेथी ऐड करेंगे और इसके साथ में थोड़ी सी सौंफ पाउडर डालेंगे। अगर आपके पास सौंफ पाउडर नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, बट इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अच्छे से मसालों को दही के साथ मिक्स कर लेते हैं। दही के साथ मसालों को मिक्स करने से एक तो मसाले जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे और दूसरा जब हम दही को ना गर्म oil में डालेंगे तो दही हमारी फटेगी नहीं, वहाँ पे कर्डल नहीं होगी। और इसी कढ़ाई में थोड़ा सा oil हम और ऐड करेंगे और जैसे आपका oil थोड़ा सा हीट हो जाए, आपने इसमें एक साबुत मिर्ची डालनी है तोड़ के और इसके साथ में आपने इसमें साबुत जीरा ऐड करना है। तो आधा छोटा चम्मच आप इसमें साबुत जीरा डाल दीजिए। थोड़ी सी हींग डालेंगे, हींग से अच्छा फ्लेवर आएगा हमारी ग्रेवी में। और इसके साथ में आपने बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड करना है एक छोटा चम्मच। और गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है। मीडियम फ्लेम में लहसुन को थोड़ी देर के लिए यहाँ पे पका लीजिए। लहसुन को ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है क्योंकि प्याज के साथ लहसुन का कुकिंग प्रोसेस चालू रहता है, तो लहसुन लास्ट तक पकते पकते जल जाता है यहाँ पे। फिर आपने इसमें देखिए बारीक कटा हुआ प्याज भी ऐड कर देना है।
अब आपने गैस की फ्लेम हाई करनी है और हाई फ्लेम प्याज को पका लेना है जब तक प्याज का जो कलर है लाइट गोल्डन ब्राउन ना हो जाए, और कंटिन्यू पलटा चलाते रहना है ताकि सारे प्याज में एक जैसा कलर आए। तो ये देखिए प्याज का मॉइस्चर यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। इसके बाद आपने इसमें एक छोटा चम्मच बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करनी है। मिर्ची को भी प्याज के साथ थोड़ा सा पका लीजिए। मिर्ची को पहले पकाने से मिर्ची में जो तीखा टेस्ट होता है ना वो ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने मिर्ची को भी थोड़ी देर के लिए यहाँ पे देखिए पका लिया है। फिर हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे, आधा छोटा चम्मच। और अदरक लहसुन के पेस्ट को भी आपने अच्छे से पकाना है ताकि इसका जो कच्चा टेस्ट है ना वो ख़त्म हो जाए। और हमारा यहाँ पे पेस्ट भी पक चुका है। थोड़े से मसाले ऐड करेंगे, आधा छोटा चम्मच आप इसके अंदर हल्दी पाउडर ऐड कर दीजिए और इसके साथ में आधा छोटा चम्मच आपने इसमें देगी मिर्च पाउडर या kashmiri mirch पाउडर डालना है ताकि कलर अच्छा है हमारी ग्रेवी में। और हल्दी पाउडर और देगी मिर्च पाउडर को भी बिल्कुल लो फ्लेम में आपने पका लेना है। गैस की फ्लेम एकदम लो रखनी है, नहीं तो ये ना जल जाते हैं। और थोड़ा सा पकाने के बाद आपने इसमें जल्दी से टमाटर भी ऐड कर देने हैं और टमाटरों के साथ में आप थोड़ा सा नमक भी डाल दीजिए, क्योंकि नमक हमने भिंडी में पहले ही डाला था तो थोड़ा ही आपने यहाँ पे नमक का यूज़ करना है। नमक डालने से टमाटर ना जल्दी गल जाते हैं। फिर से आपने गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखनी है। मीडियम टू हाई फ्लेम में टमाटरों को भी अच्छी तरह से भून लीजिए ताकि इनका कच्चा और खट्टा टेस्ट खत्म हो जाए। तो ये देखिए टमाटर हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं, गल चुके हैं। इसके बाद आपने इसमें दही ऐड करना है, जो दही हमने मसालों के साथ मिक्स करके रखा था। और यहाँ पे आपने पानी का यूज़ नहीं करना है। पानी डालेंगे दही पतली हो जाएगी, दही पतली हो जाएगी तो इसके ना फटने के चांस ही रहते हैं। सिर्फ आपने दही ही ऐड करनी है यहाँ पे। और अब आपने गैस की फ्लेम हाई रखनी है। हाई फ्लेम में दही को भी मसालों के साथ पका लेना है। लो फ्लेम में नहीं पकाना है। लो फ्लेम में दही को पकाएंगे दही कर्डल हो जाएगी, दही ना फटनी नहीं चाहिए, दानेदार नहीं होनी चाहिए यहाँ पे। और ये देखिए हाई फ्लेम में बॉयल यहाँ पे आ चुका है। अब इसको पकाएंगे तो ये छींटे मारेगी, तो इसको ऊपर से कवर कर दीजिए ताकि हमारी जो गैस है वो भी गंदी ना हो और दही भी अच्छे से पक जाए यहाँ पे। तो ये देखिए दही ने पकने के बाद यहाँ पे अच्छी तरह से ऑयल छोड़ दिया, मतलब हमारी दही अच्छी तरह से पक चुकी है, मसाले भी सॉफ्ट हो चुके हैं। और एक बार इसको मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। इसके बाद आपने इसमें भिंडी ऐड कर देनी है, जो भिंडी हमने यहाँ पे शैलो फ्राई करके रखी थी। और इसके साथ में आप थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दीजिए और garam masala powder भी डालेंगे, बट वो थोड़ा लास्ट में डालेंगे, पहले garam masala powder का यूज़ नहीं करेंगे। अभी हमने भिंडी को भी एक से डेढ़ मिनट तक दही के साथ अच्छी तरह से पकाना है ताकि अच्छे से मसालों का जो टेस्ट है ना वो भिंडी के अंदर तक आ जाए। फिर इसमें थोड़ा सा garam masala powder स्प्रिंकल करेंगे, बिल्कुल थोड़ा सा garam masala powder डालना है क्योंकि बहुत ही कम क्वांटिटी में हमने भिंडी बना के तैयार की है। और अच्छी तरह से garam masala powder को भी मिक्स कर लेते हैं। और इसके बाद इसको ऊपर से कवर कीजिए और कम से कम एक मिनट तक एकदम लो फ्लेम में आप पकने दीजिए। तो फाइनली ये देखिए हमारी dahi bhindi बनके तैयार हो चुकी है। आप इसको तवा रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.